Hello friends, welcome to my channel Reena kitchen Hindi. तो आज है 3 फरवरी 2021 बुधवार। बुधवार का दिन है। बुधवार का व्रत किया जाता है बुद्ध भगवान बुद्ध के लिए और गणेश जी की पूजा की जाती है। क्योंकि बुद्ध का रंग हरा होता है तो हमें जब भी आप पूजा करने बैठे तो पूजा का नियम यही है कि आप हरा आसन ले, हरा आसन पर ही पूजा करें और इससे हरा हरा रंग भगवान बुद्ध को और गणेश जी को सबसे ज़्यादा प्रिय होता है। और जो बच्चे रुक रुक कर बोलते हैं उनके लिए ये बुधवार का व्रत बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है और उनको जो अटक अटक कर बोलते हैं, रुक रुक के बोलते हैं, उनको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो अब मैं आगे आपको बताती हूँ कि बुधवार का व्रत करने से क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। तो बुधवार का व्रत करने से बौद्धिक क्षमता का विकास होता है, यानी बुद्धि तेज होती है, तीव्र बुद्धि होती है और साथ ही साथ कारोबार में वृद्धि और धन्य धान्य की में भी बढ़ोतरी होती है। अगर आप बिजनेस करते हैं, कोई भी व्यापार करते हैं तो बुधवार का व्रत सबसे ज़्यादा फलदायी होते हैं। और जब भी अब आपको ये है कि बुधवार का जब आप व्रत करते हैं तो कौन से रंग का वस्त्र पहनना चाहिए। तो अगर आप बुधवार का व्रत करते हैं तो हरे रंग के वस्त्र आपको पहनने चाहिए और हरा ही नियम से हरे रंग को ही उपयोगी मानना चाहिए। अब यह है कि आपको बुधवार का व्रत कब से शुरू करना चाहिए और कब कब करना चाहिए। तो अगर आप बुधवार का व्रत करने की सोच रहे हैं तो बुधवार का व्रत शुक्ल पक्ष के पहले बुधवार से आप कर सकते हैं। 21 या 45 जितनी आपकी श्रद्धा है उस श्रद्धा से करते हैं। जिस दिन बुधवार का व्रत रखें उस दिन सुबह उठकर स्नान आदि करके गणेश जी का ध्यान करें, संकल्प लें, पूजन करें, दीपक जलाएं, गणेश चालीसा करें, गणेश स्तुति ले करें और उनके 108 नाम हैं वो उनका जरूर नाम लें। और आरती तो सभी को आती है तो आप गणेश जी की आरती भी कर सकते हैं। इस दिन बुधवार के दिन गाय को हरे रंग का चारा जरूर खिलाना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होती है। अब यह है कि बुधवार का जो व्रत करते हैं उन्हें किन किन का सेवन करना चाहिए। तो बुधवार का जो व्रत करते हैं उन्हें हरे फलों का सेवन करना चाहिए। शाम के खाने में उन्हें हरी मूंग की दाल, हरा चील, हरी मूंग का चीला, जो मूंग की दाल का हलवा, खिचड़ी आप कुछ भी बना सकते हैं और गणेश जी को भोग भी लगा सकते हैं। इस दिन भिखारियों को दान भी देना चाहिए और ख़ास तौर पर नमक का प्रयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। और और अब मैं आगे आपको उद्यापन के बारे में बता सकती हूँ। तो आप उद्यापन के लिए हवन भी कर सकते हैं और अगर आपसे हवन नहीं होता है तो मंदिर में जाकर आप फलों का दान कर सकते हैं, कांसे के बर्तन दान कर सकते हैं, हरी घा गौशाला में जाकर हरी घास का दान कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो गणेश जी का अभिषेक भी करवा सकते हैं। तो कहा जाता है कि जो गणेश जी हैं वो चंद्रमा और बृहस्पति दोनों के पुत्र माने जाते हैं, इसलिए भगवान बुद्ध का जो व्रत है इस दिन किया जाता है। तो ये थी जानकारी एक छोटे से वीडियो में कि बुधवार का व्रत की किस तरह से किया जाता है, कब से शुरुआत की जाती है, खाने में क्या प्रयोग किया जाता है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.